दोस्तो गौतम बुद्धा जीने एक बहुत ही अच्छी बात कही थी कि तुम जैसा सोचते हो वैसे ही बन जाते हो तो अच्छा सोचो और अच्छे बनो तो दोस्तो अगर आप वेट कर रहे थे कोई ऐसा फोन आ जाये जहाँ पर हमें स्लाइडिंग मेकैनिसम मिल जाये पर उ जाये होगी हमने जितने भी अभी तक श्लाइडिंग फोस देखें वह बहुत जाला मेहंगे होते हैं अगर हम देखें यहां पर श्लाइडिंग मेकैनिसम तो नहीं है बट मोटराइस कैमरा तो है तो कुछ आपको ऐसा फूचर टेखनी है अपने फोन में पर यार महेंगे बहुत आते हैं क्या करें तो आपको बता दो लेनो ने लौज गया है चाइना में एक फोन जिसका नाम है लेनो जेड़ फाइब प्रो मैं चाहता हूं कि यह फोन इंडिया में जरूर है क्योंकि यह फोन जो अगर इंडिया में आता है तो धमाल मचा देगा क्योंकि इसकी जो प्राइसिंग है वो बहुत कब है प्राइसिंग के बात करूँ है एड़ में पहले मैं आप सबसे बात करता हूँ इस फोन में आपको क्या मिले वाला है और क्यों आप इसके लिए एकसाइट होने चाहिए जो है तो गाइज आपको यह नई इंटरो पसंद आई होगी अगर आपको पसंद आई थो चैनल को आप सबस्क्राइब भी कर सकते हैं और इवन की bell बटल को भी दबा सकते हैं अगर bell बटल को दबाते हैं तो आपको हर एक वीडियो का notification में बिल जाता है और एक और चीज़ की notification देदू की channel में giveaway चल रहा है तो यह रहा i-card उसको ज़रूर देख लीचे तो यहाँ पर Lenovo Z5 Pro जो है वो Lenovo कमाल की बात है अब यह Lenovo Z5 Pro जो है वो आपको देखने को ऐसे लगए जैसे कि Xiaomi का Mi Mix 3 है क्योंकि सामने की साइड आपको देखने को लगता है यह Bezal S4 और पीछे की साइड आपको मिलेगा dual camera आस पर यहाँ पे गजब की बात यह है को fingerprint scanner देखने को नहीं मिलेगा आपको और साथ में यहाँ पे sliding mechanism है जैसे की Mi Mix 3 में आपको देखने को मिला था अब यह glass bag के साथ आ रहा है तो phone देखने में बहुत ही ज़्यादा सुन्दर लग रहा है 6.39 inches की display है guys जहाँ पे 95% का screen to body ratio देखने को मिलता है कमाल की बात है और यहाँ पर इसके कारण यहाँ पर आपको कोई cameras कोई notch कुछ ऐसा देखने को नहीं मिलता जबकि यहाँ पे sliding mechanism देखने को मिलता है जिसके कारण यहाँ पर यह ऐसा screen to body ratio ला पाए तो आपको display के मामले में कोई शिकायत नहीं होगी क्योंकि Full HD Plus है और साथ में यहाँ पर आपको HDR10 का support भी देखने को मिलता है तो आपको content देखने में बहुत ज़्यादा मजा आने वाला है अब इनके जो mechanism में 6 guiding structure है यहाँ पर मजबूती देने के लिए जो कि आपको बहुत ही बढ़िया यहाँ पर मजबूती दे पाएगा और साथ में Lenovo कहता है कि हमारा जो slider है वो 3 लाख बार उपर नीचे उपर नीचे हो सकता है जो कि Xiaomi ने भी claim किया है और यहाँ पर Oppo ने भी claim किया था तो आपको परशानी की बात नहीं है क्योंगी इतना लंबा तो कोई चलाता भी यह फोन तो आए थिंग यह फोन अराम से काफी दिर तक निकलेगा गाइस मैंने आपको बला यहाँ पर fingerprint scanner नहीं है पर design में अगर आपको मैं बता हूँ एक नया change है लेनो इस बार आपको दे रहा है फिफ्ट जनरेशन का optical fingerprint scanner डिस्पले के अंडर तो इन डिस्पले fingerprint scanner है तो यार आपको एक नई technology मिल रही है अगेन बहुत इच्छे price point पे और यह कहरेंगी बहुत जाला accurate है 99% accurate है और यहाँ पर 0.2 seconds में unlock हो जाता है यह कहते है भाई या जब तक आपकी आग यहाँ पर जपकेगी उत्ती दिर में unlock हो चुका होगा तो देखते है इतना fast होता है या फिर नहीं होता पर अगर होता है तो मैं कहूंगा 11-0 वे ने कमाल काम किया है वही सिर्फ fingerman scanner देखने को नहीं मिल रहा है face unlock भी देखने को मिल जाएगा और वो भी IER face unlock जो की Xiaomi में हम देख चुके हैं और यह कमाल की चीज़ है कि आपको यहाँ पे low light में भी आपको phone जो है वो face unlock कर पाएगा I think Lenovo काफी बढ दगाया गया है तो हम आपको बता दूद दस नेनोमीटर वाला है यहाँ पर स्नैपर गंगा साथ सो दस प्रसेसर यहाँ पर देखने को मिल जाता है अब कहीं न कहीं है आपको flagship level की performance देख देगा इसलिए वो ही कहते हैं Lenovo वाले कि हमारा जो फोन है वो flagship phone है with 6GB RAM 64GB internal storage और सा देखने को मिल जाएगा विंद का इस फ्रंट साइड पे जो स्लाइडर रहे उसके अंदर भी दो-दो कैमरा चुप रहे हैं जापे 16 प्लस 8 Megapixel का कैमरा देखने को मिल जाएगा और यह चार कैमरास है आपको काफी अच्छी photography करके देपाएंगे बैटरी के लिए यापे 3350 साइज वाली साइस की बैटर लगाई गई है विद 18W की चारजिंग का सपोर्ट है तो यारी को एक चारजिंग 3.0 का सपोर्ट देखने हो मिल रहा है अब यहाँ पर गाइस आपको एक disappointment देदू headphone jack निकाल दिया गया है बट अच्छी बात यह है लेना वो अपने box के अंदर यह आपको bundle करके दे रहा है अपना wireless headset तो यह कमाल की बात है कोई company wireless headphone बीच में डाल के दे रही है अब pricing की बात करूं तो गाइस जो 6GB और यहाँ पर 64GB वाला variant है तो वो कही ना कहीं Indian pricing अगर मैं convert करूं Chinese से तो बनती है 21,000 के करीब और अगर बात करूं 128GB के लिए वो बनती ह 24-25,000 के करीब अगर इस price पर यह phone आता है तो मैं कहता हूं यार यह दमाद हो जाएगा क्योंकि cameras भी काफी अच्छे है यहाँ पर आपको नया design देखना है business phone है even की performance top notch है तो मुझे भी लगता कि इस price point पर इससे अच्छा phone अभी available होगा अगर यह launch हो जाता है तो अगर पसंदा आया जो भी आपकी रहे है नीचे comment section में बताओ मैं आपको reply देदूँगा और इवन की यार अगर चैनल को subscribe नहीं किया है कर लीजे का मैं तो आपको अगले अपिसोड में तब तक अपना और चैनल को रखे है याल and keep smiley love you guys bye bye